Hello my dear friends, मेरा नाम है रोशनी और मैं आप सभी के सामने आज लेके आई हूँ SPOKENENGLISH का पांचवा दिन का क्लास। और ये फिफ्थ डे में हम लोग क्या सीखने वाले हैं मैं बताऊंगी आप लोगों को थोड़ी देर में। उससे पहले मैं आपको बताती हूँ, जो भी टॉपिक्स आज तक मैंने डिस्कस किया वो सभी प्रैक्टिकली आप लोगों को इम्प्लीमेंट करना है, ठीक है। अगर नहीं करेंगे तो आप सीख नहीं पाएंगे। और हम लोगों का मोटिव है आपको जल्द से जल्द english बोलने वाला बनाना। तो आप सभी से निवेदन है, हम लोगों का जो वीडियोस है वो आप प्रैक्टिकली करके देखिए और एक कॉपी बनाइए जिसमें आप हम लोग जो भी कर रहे हैं वो नोट डाउन करेंगे। ऑलराइट, तो चलिए मैं क्लास स्टार्ट करती हूँ और आप लोगों को दिखाती हूँ वो टेन words जिसको आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। राइट, आप सिंपल words यूज़ करते हैं डे टू डे लाइफ में, उसको कैसे सिर्फ वर्ड चेंज करने सेंटेंस का स्टैंडर्ड चेंज हो जाएगा वो मैं बता रही हूँ आपको थोड़ी देर में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं दस words जो कि हम लोगों को यूज़ करना है अपने डे टू डे लाइफ में। राइट, और ये जो words हैं वो बहुत ही इजी words हैं। अगर आपको इसका मीनिंग पता चल जाए तो बहुत ही इजी words है और आप सोचेंगे कि ये तो बहुत यूज़ कर सकते हैं हम लोग डे टू डे लाइफ के कन्वर्सेशन में। राइट, तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ फर्स्ट वर्ड से, that is intrigue. Okay, intrigue. Intrigue का मतलब है कोई भी किसी भी चीज़ में इंटरेस्टेड होना, उसके बारे में जानकारी हासिल करना, उसको लेके क्वेश्चंस करना, इंटरेस्टेड होना। राइट, तो यहाँ पे मैंने सेंटेंस लिया है सिंपल, लोग क्या बोलेंगे, Why are you interested in this affair? ठीक है, ये बहुत ही सिंपल वे में हो गया। तो हम लोग इंटरेस्टेड, ये सिंपल वन वर्ड को we are going to replace it with intrigue. Okay, why are you intrigued in this affair? Meaning same है, लेकिन अगर आप इंट्रीग बोलेंगे तो देखिए आपका english का स्टैंडर्ड अलग हो गया है ना। तो चलिए मैं नेक्स्ट वर्ड आपको इंट्रोड्यूस कराती हूँ, वो है एनकाउंटर। अब ये एनकाउंटर वर्ड सुन के ये मत सोचिएगा कि वो पुलिस वाला एनकाउंटर है, राइट। यहाँ पे एनकाउंटर का मतलब है फेस टू फेस होना, आमने सामने होना।
राइट तो मैंने वर्ड लिया है डरावना वर्ड, वो है आई सॉ अ घोस्ट, मैंने एक भूत देखा। ठीक है, तो इसको स्टैंडर्ड वे में कैसे बोलूँगी? आई एनकाउंटर्ड अ घोस्ट, मैंने एक घोस्ट को देखा। मीनिंग सेम सेम है, सॉ को मैंने कर दिया एनकाउंटर्ड। ओके, तो आई होप ये दोनों आपको याद हो गया होगा। मैं चलती हूँ नेक्स्ट स्लाइड में। नेक्स्ट वर्ड है म्यूज़। ओके, इसको प्रोनाउंस करेंगे म्यूज़। राइट, जब हम लोग सोचते हैं किसी भी टॉपिक को लेके, गहन चिंतन जब करते हैं उसको बोलते हैं म्यूज़। ओके, सो मैंने वर्ड लिया है, मैंने सेंटेंस लिया है लेट मी थिंक। ये थिंक को मैं हटा के लगाती हूँ म्यूज़, तो ये हो गया better sentence. Let me muse a bit. Okay, यहाँ पे अगर कोई आपको बोलता है चलो मूवी देखने चलते हैं, तो आप सोचेंगे कि मुझे तो बहुत काम करना है, तो आप थोड़ी देर का, थोड़ी देर के लिए आप टाइम मांगेंगे और सोचेंगे जो भी काम पेंडिंग है वो इम्पोर्टेंट है या नहीं है। ठीक है, तो वो सोचने का पीरियड को बोलते हैं म्यूज़। राइट, तो नेक्स्ट टाइम आप ये थिंक को हटा के बोलिएगा म्यूज़। राइट, ओके, नेक्स्ट है इंक्लिनेशन। इंक्लिनेशन का मतलब हुआ किसी भी चीज़ की ओर झुकाव होना। राइट, किसी भी चीज़ की ओर झुकाव होना, इंटरेस्टेड होना। तो मैंने यहाँ पे वर्ड लिखा है football. I like football. Okay, like को मुझे रिप्लेस करना है ताकि मेरा सेंटेंस ही चेंज हो जाए। Then I write I have an inclination towards football. Okay, तो अगर ये सेंटेंस यूज़ करती हूँ तो मेरा लेवल जो है वो सुनने वालों को पता चलेगा। ओके, नेक्स्ट स्लाइड में मूव करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है इंफीरियर। ओके, इसका मतलब है जो कि अप टू द मार्क नहीं है, जो कि क्वालिटी के अनुसार उस लेवल पे नहीं है। ओके, ये किसी भी चीज़ के लिए एप्लीकेबल हो सकता है। बिहेवियर, ओके, उसका, आ, उसकी आदत अच्छी नहीं है। He has an inferior nature. Okay, या फिर बिहेवियर, ऐसे बोल सकते हैं हम लोग। तो जो मैंने सेंटेंस लिया वो मैं पढ़ के बताती हूँ आप लोगों को। This is very bad in quality. Okay, this is very bad in quality. तो इसको मैं तीन वर्ड में बोलूँगी, this is inferior. Alright, next body, pronunciation will be body. Okay, डब्ल्यू हो जाएगा साइलेंट, बॉडी। ओके, बॉडी का मतलब है अनप्लीजेंट, डर्टी, फिल्थी, गंदा, uh, मैला कुचेला, उस टाइप का, ठीक है। ये किसी भी सिचुएशन में एप्लीकेबल है। यहाँ पे मैंने सिर्फ एक सिचुएशन डिस्क्राइब किया है, वो है I hate dirty people. Okay, dirty people, dirty मैंने यूज़ किया, तो इसको मैं करूँगी replace with bawdy. I hate bawdy people. Okay, मैं गंदे लोगों को पसंद नहीं करती हूँ, मैं जिनकी आदतें गंदी है उन लोगों को पसंद नहीं करती हूँ। Okay, let's move to the next slide again. Sophisticated. Sophisticated is another word. Sophisticated का मतलब है कल्चर्ड, क्लासी, जिसका मैनरिज्म अच्छा है। ओवरऑल किसी किसी इंसान को देख के उसका मैनर्स ही डिफरेंट होता है, है ना। किसी का बोलने का तरीका होता है कि वो दस फीट दूर जो इंसान है उसको चिल्ला के बुलाएगा, और कोई इंसान है वो पास में जाके उसको ढंग से अच्छे तरीके से बुलाएगा। राइट, ये सब मैनर्स इंक्लूडेड होता है एक इंसान को डिस्क्राइब करने के लिए, ठीक है। उसका पहनावा, उसका बोली, बोलचाल कैसा है, उसका जेस्चर्स कैसा है, ये सबको लेके ओवरऑल हम लोग एक जो व्यू बनाते हैं वो किसी का अच्छा होता है, किसी का बुरा। तो जिसका अच्छा है उसको बोलेंगे sophisticated lady, sophisticated man. Okay, so यहाँ पे मैंने यूज़ किया है she is a good natured lady. इसको रिप्लेस करूँगी मैं सोफिस्टिकेटेड वर्ड से। So the word will, the sentence will be she is a sophisticated lady, ठीक है। Okay, next is nasty. Nasty मतलब अनप्लीजेंट, जो कि आपको पसंद नहीं है। कोई बहुत ज़्यादा, कोई बहुत ज़्यादा शोर करे वो हम लोग को पसंद नहीं होता है ना, तो उस बिहेवियर को बोलेंगे नेस्टी बिहेवियर और nasty habits. So the sentence is change your bad habits. ये नॉर्मल लोगों के लिए है, और हम लोग प्रो वर्जन में आते हैं तो हम लोग बोलेंगे ऑल्टर योर नेस्टी हैबिट्स, ठीक है। इसको ऐसे भी बोल सकते हैं refine your nasty habits. Okay, ये दोनों में से कोई एक को बोलना है। I hope sophisticated and nasty is clear. Now the last two words are vicinity. Second last is vicinity. Vicinity मतलब आसपास के एरिया में, नेबरहुड में, लोकेलिटी में, ठीक है। तो इसको मैं रिप्लेस करूँगी दूसरे वर्ड से। A camp has been set in our locality. ये लोकेलिटी हटा दूँगी और लगाऊँगी vicinity. A camp has been set in our vicinity. Vicinity का और एक वर्ड है एनवायरन। एनवायरन मतलब आसपास का एरिया। ओके, तो इसको हम लोग ये भी कर सकते हैं a camp has been set in our environ. Okay, और विसिनिटी और नेबरहुड।
Okay, all are correct. Okay, let's move to the last one, obsolete. Okay, obsolete इसको बोलेंगे ऑब्सोलीट और इसका मतलब है जो कि फैशन में नहीं है, जो कि पुराना हो चुका है, जिसको अपग्रेड और अपडेट करने की ज़रूरत है, उसको बोलेंगे obsolete. Okay, so nowadays reading newspaper has become old fashioned. Old fashioned को रिप्लेस करूँगी ऑब्सोलीट से। Let's see, nowadays reading newspaper has become obsolete. ठीक है, पुराना आदत हो गया। Friends, I hope the video was helpful for you all. और ये जो दस words हैं उसको आप लोगों को याद हुआ या नहीं हुआ, वेदर ये हेल्पफुल था या नहीं था, मुझे ज़रूर बताइए मैसेज के थ्रू। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए take care and bye bye.